Hello guys, welcome back to our channel the wheel of fortune 709 tarot. आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम ओम साई राम अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि, आपकी सुरभि आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया पिक अ पेबल रीडिंग लेकर। और इस रीडिंग का जो टॉपिक है आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में, टॉपिक कुछ इस तरीके से है कि जिनके बारे में आप सोच रहे हो क्या उन्हीं के साथ में आपकी शादी होगी या फिर किसी और से होने वाली है, और आपकी शादी कब तक होगी और Married Life आपकी, शादीशुदा जिंदगी आपकी कैसी रहेगी। तो ये सब कुछ आज की रीडिंग में हम कवर करने वाले हैं। सो, क्योंकि ये पिक अ पेबल रीडिंग है तो चलिए पेबल हम पहले सिलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद फिर हमारी रीडिंग हम शुरू करेंगे। तो ये विश मेकिंग पेबल्स हैं, चलिए निकालते हैं इनमें से कुछ पेबल्स, या फिर मैं कार्ड्स रखूं। चलिए कार्ड्स रखते हैं। चलिए जी, मैं काम करूंगी, मैं दोनों ही रख लूंगी, कार्ड्स भी और पेबल्स भी। तो जिसको जो सिलेक्ट करना हो वो कर सकता है। ये वाले कार्ड्स मैं ले रही हूँ। तो शुरू करते हैं हमारी रीडिंग इनके साथ में। चलिए दो कार्ड्स निकालते हैं। mother universe, राइट, पहला कार्ड आया है ट्रस्ट, दूसरा कार्ड देखते हैं लेट गो। तो ये दो कार्ड्स हैं आपके सामने, इनमें से एक आपको सिलेक्ट करना होगा इस रीडिंग को देखने के लिए, और साथ ही साथ मैं पेबल्स भी रख देती हूँ। आई डोंट नो ये क्या होगा। ओके, पैशन, ये पहला पेबल आया है, मैं इसके साथ रख देती हूँ। दूसरा देख लेते हैं। ओके, खुद ही निकल कर आया है, लव। ऑल राइट, तो ये दो पेबल्स हैं, या तो आप पेबल्स सिलेक्ट कर सकते हो या फिर कार्ड्स। इंटुटिवली आपको करना है, अ, यहाँ से जो भी ऑब्जेक्ट आप पिक करना चाहते हैं उसे। ऑल राइट, अदरवाइज आप ग्रुप सिलेक्शन पर भी जा सकते हो, लेकिन प्रायोरिटी आप इसी को दो तो अच्छा होगा। ठीक है, तो भाई ये कार्ड आप या एक पेबल आप सिलेक्ट कर लीजिए, फिर चलिए हमारी रीडिंग शुरू करते हैं। गाइस ये जनरल रीडिंग है, जनरल रीडिंग के जैसे ही आपने देखना है, ओके, पर्सनल रीडिंग के जैसे नहीं देखना है। Timeless रीडिंग है, कभी भी आप लोग देख सकते हैं। genderless रीडिंग है, इसको कोई भी देख सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात वो ये है कि 709 tarot फैमिली जो हमारी है, यहाँ पर धर्म और जाति को लेकर कोई भी भेदभाव नहीं होता। आप किसी भी धर्म या जाति से हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप रीडिंग्स देख सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं। कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं। और आप चाहें तो हमारा एक टेलीग्राम ग्रुप भी है, मेडिटेशन ग्रुप, तो वो आप ज्वाइन कर सकते हो। वहां पर लोगों से आप मिल सकते हो, बातचीत कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई कॉस्ट नहीं पड़ रही। सो ये मत समझिएगा कि हाँ यहाँ ये कोई फायदा ढूंढ रही हैं <laughs> ऐसा कुछ भी नहीं है। लॉकडाउन में वो ग्रुप बना हुआ था, तो वहां पर काफी लोग जुड़े हुए हैं, मेडिटेशन करते हैं शाम को और थोड़ी बातें करते हैं, सॉल्यूशंस देते हैं एक दूसरे को, जो भी जिसको पता होता है, जानकारी होती है, वो एक दूसरे के साथ में एक्सचेंज करते हैं। तो अगर आप चाहें तो उसका भी हिस्सा बन सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। रही बात पर्सनल रीडिंग्स की, तो मैं अभी नहीं कर रही हूँ और जब करूंगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगी। एंड कई बार ऐसा भी होता है कि अगर मुझे लगता है कि हाँ मुझे रीडिंग करनी चाहिए तो मैं ऐप पर स्टॉक डाल देती हूँ, तो आप चेक करते रहो, हमारा जो ऐप है स्टॉक मिलेगा तो आप बुकिंग कर सकते हो, ठीक है। वैसे हाल फिलहाल में तो अभी मैं कुछ सोच नहीं रही हूँ रीडिंग करने का, सो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगी अगर मैं शुरू करूंगी, okay. And free reading sessions के लिए लोग बोल रहे थे, तो मैंने आपको पहले भी बताया था, जिन्होंने मेंबरशिप ली हुई है उनकी मैं रीडिंग करना शुरू करूंगी कुछ टाइम के बाद से। आ, जिस तरीके से मैं किया करती थी वो तरीका मैं अब नहीं अपनाने वाली हूँ। मैंने आपको रीज़न भी बताया था कि रीज़न क्या है, अगर सभी ने कम्युनिटी सेक्शन का वो पोस्ट देखा था तो। तो मैं जब शुरू करूंगी ना फ्री रीडिंग सेशंस, तो मैं आप लोगों को भी बता दूंगी जो मेंबर्स हैं। और इसके अलावा अगर आप को किसी भी तरीके की जानकारी चाहिए तो आप हमारा जो डिस्क्रिप्शन है उसको चेक करें, वहां पर आपको मेल आईडी वगैरह मिल जाएगा, तो वहां से आप कनेक्ट हो सकते हो, ओके। कोई और व्हाट्सएप नंबर या मेल आईडी शेयर करे आपको कमेंट सेक्शन में, तो उस पर नहीं जाना है आपने, अलर्ट रहना है, ठीक है। मैं कोई व्हाट्सएप नंबर या मेल आईडी शेयर नहीं करती गाइस, हमारा ऐप है वहीं से लोग कनेक्ट होते हैं, अदरवाइज तो मेल आईडी जो डिस्क्रिप्शन में है वहां से कनेक्ट होते हैं, ठीक है। तो चलिए हमारी रीडिंग शुरू करते हैं, देखते हैं क्या कुछ आता है। All the best. Hello guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है इस वाले कार्ड को जो कि है ट्रस्ट, यहाँ पर एक मैसेज है, trust your feelings and dreams to guide your career path. तो अगर आपको शक होता है ना खुद की इंट्यूशन पर, आपको लगता हो कि पता नहीं, मतलब इंट्यूशन पर तो शक नहीं हो सकता, इन चीजों पर शक होता है कि पता नहीं ये इंट्यूशन है या फिर हमारे विचार हैं, तो अगर ऐसा होता है तो आप अपने थर्ड आई चक्रा पर काम करें। और जब भी आपके मन में कोई ख्याल आता है कुछ भी करने के लिए, मैं आपको ये टिप्स दे रही हूँ छोटे छोटे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका मन ये कहता है कि आपको किसी को कॉल करना चाहिए जिसको आप मिस कर रहे हो, या वैसे ही अगर आपको लगता है कि हाँ मुझे आज इस व्यक्ति को कॉल करना चाहिए, बात करनी चाहिए, तो आप कॉल करो, बात करके देखो। खुद को रोकने की जरूरत नहीं है कि नहीं अरे एकदम से ऐसे कर देंगे तो क्या होगा, पता नहीं कौन क्या सोचेगा, ये मत करो, ठीक है। इस तरीके से आप टेस्ट कर पाओगे कि आपकी इंट्यूशन कितने अच्छे से काम करती है। हो सकता है कि जिस व्यक्ति को आप कॉल करें, जिस व्यक्ति को कॉल करने के लिए आपकी इंट्यूशन आपको बोल रही है, हो सकता है उस व्यक्ति को कॉल करने के बाद आपको कुछ सुनने को मिले या फिर सामने वाले को हो सकता है आपकी जरूरत हो तो वो हील हो जाए, है ना। इस तरीके से आपको समझ आ जाएगा कि आपकी इंट्यूशन है या फिर आपके सिर्फ विचार हैं। डिफ्रेंशिएट कर पाओगे और ये हेल्पफुल रहेगा, है ना। इसी तरीके से प्रैक्टिस हो जाती है। तो ये संदेश है आपके लिए। तो अगर आपने ये सिलेक्ट किया है, चलिए देखते हैं आपकी रीडिंग। और जिन्होंने इस वाले पेबल को सिलेक्ट किया है पैशन, उनकी भी रीडिंग है, देखते हैं। और जिन्होंने सिलेक्ट किया है ग्रुप नंबर वन, उनके लिए भी रीडिंग है, यानी कि जिन्होंने अपने नेम का इनिशियल सिलेक्ट किया है। ओके, चलिए देखते हैं। आ, आ, इसको यहाँ पर रख देते हैं और शुरू करते हैं हमारी रीडिंग। देखते हैं भाई कि जिनके बारे में आप सोच रहे हो, क्या उन्हीं के साथ में आपकी शादी होगी या फिर किसी और के साथ में। चलिए जी, हम्म, king of swords, ace of cups, okay. तो काफी सारे मैसेजेस हैं यहाँ पर, तो मैं एक एक करके आपको मैसेजेस देती जाती हूँ। देखिएगा कि क्या आपसे रेजोनेट हो रहा है, कितना रेजोनेट हो रहा है। ओके, तो जिनके बारे में आप सोच रहे हो, मुझे ऐसा लगता है कि कुछ लोगों के लिए तो हो सकता है ये मैरिड हैं, कुछ लोगों के लिए एंगेज्ड हैं, कुछ लोगों के लिए हो सकता है ये डिवोर्सी हैं, ओके, ऐसा है। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई भी ऐसा रीजन नहीं है, लेकिन उनकी फैमिली है बीच में, जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स हैं और प्रॉब्लम्स इतनी ज़्यादा हैं कि जो हमारा सवाल है कि शादी उन्हीं से होगी जिनके बारे में आप सोच रहे हो या फिर किसी और से, तो यहाँ पर एटी परसेंट नो आ रहा है, ऐसे समझ लो। मैं परसेंटेज को देखते हुए अगर बताऊं तो eighty to ninety percent no है, ठीक है, क्योंकि इश्यूज छोटे मोटे नहीं हैं, बड़े हैं। देखो, अगर ये मैरिड हैं तो सीधी सी बात है कि अब ऐसा भी नहीं है कि पूरी तरीके से ना है, क्योंकि ये व्यक्ति तो आपको पसंद करते हैं, आपसे उन्हें प्यार है, लेकिन फिर ये मैटर करता है ना कि किसको हम प्रायोरिटी दें या या क्या चीज़ हम पर भारी पड़ रही है। मान लो अगर ये मैरिड हैं और इनकी अपनी फैमिली है, भले ही आपसे प्यार करें, लेकिन अपनी फैमिली को छोड़ना और अपने हस्बैंड या वाइफ को डिवोर्स देना इतना आसान नहीं होता है ना। क्योंकि जब हम किसी से शादी करते हैं तो हम सिर्फ दो लोगों की शादी नहीं होती, ये सभी, ये बात सभी लोग जानते हैं, सिर्फ दो लोगों की शादी नहीं है, दो परिवारों की हो जाती है और फिर सोसाइटी भी जुड़ जाती है साथ में। तो इतना आसान नहीं होता है ये डिवोर्स देना और फिर उस व्यक्ति से शादी करना जिसको पसंद करते हैं हम, है ना। तो बस वही चीज़ है, क्योंकि जिनके बारे में आप सोच रहे हो, अगर मैं उनकी फीलिंग्स की बात करूं तो बहुत, एक तो बहुत रिस्पेक्ट आपको करते हैं, दूसरा बहुत प्यार है और मतलब बहुत इमोशनल है, आपको फैमिली के जैसे ही लेते हैं, लेकिन वो जगह दे पाना जो आप चाहते हो वो थोड़ा उनको मुश्किल लग रहा है, क्योंकि उसकी वजह से इनकी रेपुटेशन खराब हो जाएगी, इनको ऐसा लगता है, ओके, कि अगर ये कदम उठाते हैं रेपुटेशन इनकी खराब हो जाएगी और ये कोई भी नहीं चाहता कि उसके साथ, उस व्यक्ति के साथ ऐसा हो। हालांकि अभी जहां पर ये हैं खुश नहीं है, लेकिन ये प्रैक्टिकली उस सिचुएशन को देखने की और उसको हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं। जब भी इनको ऐसा लगता है कि इमोशंस की कमी है, प्यार की कमी है, वो खुशियां इनकी लाइफ में नहीं है और वो आपसे मिल सकती हैं, उस वक्त ये सोचते हैं कि ओके, लाइफ इसके बारे में नहीं है कि हम हमेशा खुश रहें, हमें हमारी जो जिम्मेदारियां हैं उनको पूरा करना है और लाइफ ऐसी ही होती है। ज़रूरी नहीं कि अगर मैं इससे शादी कर लेता या कर लेती तो मैं खुश रहती इन फ्यूचर। अगर मेरी किस्मत में खुशियां नहीं हैं तो इसके साथ भी नहीं होती होंगी शायद, इस तरीके की सोच है। ओके, सो प्रैक्टिकल लेवल पर अगर हम देखें तो वो अपनी लाइफ जी रहे हैं जैसे जीना चाहिए। मतलब नॉर्मली जो हम लोग बोलते हैं कि हाँ शादी हो गई, अभी बच्चे हो गए, अभी घर परिवार देखो, ये वो, तो वैसे कर रहे हैं। हालांकि आपको प्यार बहुत करते हैं, अपनी Married Life में खुश नहीं है, प्यार ही आपसे करते हैं, आपके साथ खुश रहते हैं, लेकिन वही है कि मजबूरी बहुत बड़ी है, तो इनको लगता है कि ये फाइट नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह से अगर हम देखें तो नो आता है, लेकिन हाँ एक दिल का एक कोना ऐसा है जो कि मैं ये तो नहीं कहूंगी कि प्रयास करना चाहता है, हाँ मैनिफेस्ट करता है कि आपके साथ में आपका साथ मिल जाए, और इसीलिए कार्ड्स में पूरी तरीके से नो नहीं आया है, जबकि यहाँ पर तीन कार्ड्स हैं और तीनों कार्ड्स एक तरीके से एक न्यूट्रल एनर्जी रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि बताते हैं कि नहीं कह सकते। 90% नो है, लेकिन फिर भी 10% येस है। तो सिचुएशन ऐसी है। अगर ये किसी से कमिटेड हैं तो इनका सोल टाइप ऐसा है कि अगर इन्होंने किसी को एक बारी बोल दिया कि ये उसके साथ रहेंगे तो रहेंगे, फिर चाहे उसके साथ खुश ना हो फिर भी ये रहेंगे, तो वो एक रीजन है। अगर ये एंगेज्ड है तो सेम वही रीजन आ जाता है। और अगर कुछ भी ऐसा नहीं है, ये सिंगल हैं और आप इनका वेट कर रहे हो, जानना चाहते हो शादी होगी या फिर नहीं होगी, तब भी रुकावट है, क्योंकि इनकी फैमिली बीच में आ रही है और इनको ऐसा लगता है कि फैमिली की सुनना हमारी पहली ड्यूटी है और अगर हम अपनी फैमिली की खुशियों का ख्याल नहीं रखते हैं, नहीं रख पाते हैं, तो हमारा होना बेकार है, हमारा जीना बेकार है, ये वाली सोच है गाइस। तो इसके चलते अगर आप मुझसे पूछो तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि कितने परसेंटेज चांस हैं इनके साथ में शादी होने के। ये काफी ट्रेडिशनल भी हैं और हो सकता है घर में सबसे छोटे हों, और अगर घर में सब, अगर छोटे नहीं हैं तो सबसे बड़े होंगे, ऐसा है। देखो अगर ये सबसे छोटे हैं घर में तो ये दबाव में रहते हैं, और अगर ये सबसे बड़े हैं तो भी ये दबाव में रहते हैं, लेकिन दबाव में फर्क आ जाता है। जो घर के बड़े होते हैं वो जिम्मेदारियों में खुद को दबा हुआ महसूस करते हैं, और जो छोटे होते हैं ना उनको फैमिली मेंबर्स ही उन पर इतना मतलब उनका असर होता है फैमिली मेंबर्स का और बाहर वालों का कि वो कुछ कर नहीं सकते उनकी परमिशन के बगैर। तो ऐसी सिचुएशन है। ये तो कोई बहुत ही ज्यादा हिम्मत वाला हो जो कदम उठाए अलग चलकर। मैंने ज्यादातर देखा है लोगों को कि लोग कन्विंस्ड हो जाते हैं अगर उनको बोला जाए कि हाँ आप जिनको पसंद करते हो आप उनको छोड़ दो, फैमिली है ये वो, फैमिली ने ये किया वो किया, तो वो सुनते हैं उनकी बातों को। तो वैसा ही है जैसा नॉर्मली होता है, जैसे नॉर्मली लोग करते हैं कि हाँ फैमिली भारी पड़ रही है तो फैमिली की सुन ली जाए, ये ना देखा जाए कि हमें क्या चाहिए और हमारे लिए क्या जरूरी है, हमारा सोल पर्पस क्या है, उससे फर्क नहीं पड़ता और लोगों की बातों का असर ज्यादा पड़ जाता है। तो बस वही सारी चीजें। तो मुझे ये एक्शन लेते हुए तो नजर नहीं आ रहे। अगर आप इनका वेट कर रहे हो, मान लो कि ये कुछ करेंगे कुछ करेंगे, तो मुझे ये करते हुए नजर नहीं आ रहे। वही है कि भगवान की अगर मर्जी हुई तो कुछ भी हो सकता है। वैसे यहाँ अगर कार्ड्स में देखूं तो हाँ ये प्यार करते हैं, फिर से कहूंगी प्यार करते हैं, आपको रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन शादी का अगर आप सोच रहे हो तो सिर्फ टेन परसेंट चांसेस हैं, दैट्स इट। और वो भी वही ना चमत्कार, चमत्कार वाली बात है।
क्वीन ऑफ सोर्ड्स, कोई है फीमेल फिगर, कोई है फेमिनिन एनर्जी जो, जो बहुत भारी पड़ती है इन पर, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया, उसकी वजह से भी आ, ये टलता रहता है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप बहुत सालों से वेट कर रहे हो इनका, बहुत सालों से। शुरुआत एक छोटी सी फ्रेंडशिप से हुई होगी और वो भी इन्हीं की तरफ से हुई है, क्योंकि इन्होंने ही प्रयास किया आपसे बात करने का, आपसे मिलने का, जो भी आपके अंदर फीलिंग्स जो आई हैं इन्हीं की वजह से आई हैं। Uh, लेकिन उसके बाद आई थिंक ये कनेक्शन ऐसा हो गया कि कुछ पता ही नहीं है, मतलब क्या हो रहा है कुछ पता ही नहीं है, इनकी लाइफ में क्या हो रहा है नहीं पता, आप भी कुछ बता नहीं पा रहे क्योंकि ये सुनना नहीं चाहते, खुद की भी ये बता नहीं रहे, कोई दिक्कत ये दिखा नहीं रहे, है ना। एक मिस्टीरियस सी एनर्जी, ना ये व्यक्ति कुछ कहता है बताता है, ना आपकी तरफ से आई थिंक कुछ कहा जाता है, क्योंकि ये सुनना नहीं चाहते, आई थिंक ऐसा है। आप क्लैरिफिकेशन चाहते हो लेकिन शायद वो भी नहीं दिया जाता, एक्शंस uh, कुछ और होते हैं, फिर वर्ड्स कुछ और होते हैं, या फिर uh, ऐसा होता होगा कि जब आप मैसेजेस पर बात करते हो तो कुछ और तरीका होता है, सामने से मिलते हो तो बहुत लगाव सा दिखाते हैं, तो वो कंफ्यूज करके रखता है कि पता नहीं चाहता क्या है बंदा या चाहती क्या है बंदी, है ना। तो ये चलता रहता है आप दोनों के बीच में। लेकिन यही है कि मैं पूरे पूरा तो वो नहीं कह सकती हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कि शादी हो ही जाएगी, टेन परसेंट चांसेस हैं और डिपेंड करता है कि आपका इनर वर्क कैसा है। दी वर्ल्ड, ऐसा भी हो सकता है कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हो आप इनके साथ, तो मिल नहीं सकते, बात नहीं कर सकते, इसलिए भी प्रॉब्लम आ जाती है चीजों में। और हाँ, एक्शन भी नहीं लिया जा रहा है, एक तरफ से एक्शन लिया जाए तो काम नहीं बनता है ना, ऐसा है। तो शादी होने के चांसेस तो मैंने आपको बता दिए कितने हैं जिनके बारे में आप सोच रहे हो। करना क्या चाहिए वो मैं देख लूंगी, और अगर इनके साथ में शादी हो जाती है तो Married Life आपकी कैसी रहेगी वो मैं देख लेती हूँ, ठीक है। कि टेन परसेंट अगर भारी पड़ जाते हैं, आपकी शादी हो जाती है तो कैसी रहेगी ये शादी। अगर हो जाती है शादी तो कैसा रहेगा सब कुछ। अगर आप किसी और कंट्री में जाना चाहते हैं, अगर आप कोई कोर्स करना चाहते हैं, लाइक कोई डिग्री आपको चाहिए, पीएचडी वगैरह कुछ, तो ये शादी के बाद इनके साथ अगर शादी आपकी हो जाती है ना तो ये काम आपका बन जाएगा, ओके। और काफी ज्यादा आप अबंडेंट रहोगे, फाइनेंशियली स्टेबल रहोगे इनके साथ में। एंड आप ओके क्लियर हो गया। देखिए अगर आप कोई बिजनेस करना चाहते हो, कोई जॉब करना चाहते हो, अपना नाम बनाना चाहते हो, ओके, फेमस होना चाहते हो, कुछ भी क्रिएटिव करना चाहते हो, तो उसमें शादी, अगर इनके साथ में आपकी शादी होती है तो उसमें ये पूरा सपोर्ट करेंगे और आपका काम पूरा हो, आपके जो ड्रीम्स हैं वो पूरे होंगे, ये करवाएंगे। लेकिन जो इमोशनल सपोर्ट आप एक्सपेक्ट कर रहे हो इनके साथ में, वो शायद आपको नहीं मिले शादी के बाद। हो सकता है यही रीजन है जिसकी वजह से यहाँ पर यूनिवर्स ने आपको सिर्फ टेन परसेंट चांसेस दिए हैं, मे बी, क्योंकि यूनिवर्स तभी ऐसा करती है। हो सकता है आपको ये बहुत अच्छा लग रहा हो लेकिन उतना अच्छा ये कनेक्शन आपके लिए ना हो। हो सकता है आप सिर्फ प्यार ही चाहते हो, इमोशनल सपोर्ट ही चाहते हो, आपको लगता हो कि ये बेहतर तरीके से आपको दे पाएंगे, लेकिन जिन दिनों आप इनसे मिले हो और जितने मिनट्स या घंटों के लिए आप मिले हो, उसमें बेशक इन्होंने काफी केयर करी होगी आपकी, आपको ऐसे फील करवाया होगा कि आपको ये बहुत खुश रखेंगे या फिर ये किसी को भी खुश रख सकते हैं, लेकिन रियलिटी थोड़ी हटकर है। जैसे कि मैंने कहा कि काफी प्रैक्टिकल होकर अपनी लाइफ को जीते हैं, प्रैक्टिकली सोचते हैं और इमोशंस से थोड़ा दूर ही रहते हैं, सोचकर कि इमोशंस को हावी नहीं होने देना चाहिए, अदरवाइज वो आपको नुकसान पहुंचाते हैं। ये इसलिए भी हो सकता है कि इनका जो अनुभव है शादी को लेकर, कमिटमेंट को लेकर बहुत अच्छा नहीं रहा हो, या फिर इनका फैमिली बैकग्राउंड ऐसा है। कुछ लोगों को मैंने देखा है, जैसे मेरे भी कुछ फ्रेंड्स हैं, अगर मैं उनसे बात करती हूँ किसी विषय पर तो वो इतना लॉजिकल होकर बात करते हैं, और उनकी फैमिली को भी मैंने देखा है, सभी लोगों का ना, सभी लोगों की ना सोच ऐसी है, पढ़ना है और उसके बाद में फिर पैसा कमाना है और you know दिखावा। आशा करती हूँ कि आप समझ रहे होंगे, दिखावे पर उनकी लाइफ चलती है, मैंने देखा है। <laughs> बड़ी बड़ी चीजें लेकर आना, और उनके हिसाब से ऐसा है कि अगर तुम्हारे पास पैसा होगा, पावर, पावर होगा तो लोग तुमको रिस्पेक्ट करेंगे, ओके, तो वो वो बनना चाहते हैं। सच में वो क्या है, क्या फील कर रहे हैं वो मैटर नहीं करता, उनको लगता है यही जिंदगी है और ऐसे ही जी जाती है। तो लाइफ ना उनकी रोबोटिक है, मतलब सभी लोग मैंने देखा है, वो खुद भी, मैं उसको भी बोलती हूँ कि क्या करती रहती है तू, कभी तो खुद के बारे में सोचा करके तुझे क्या चाहिए, ओके। तो वो भी और उसके घर में भी ऐसा लगता है सभी रोबोट हैं। सुबह उठे, काम पर गए और हाँ हमें आज इतना अर्न करना है, उसके बाद घर आए, खाना खाया, सो गए। तो इस इस टाइप से सबका चलता है वहां पर। और जब भी मैं उन लोगों से बात करती हूँ तो ऐसे ही लगता है जैसे इमोशंस है ही नहीं इनके अंदर, तो वही चीज है इनके साथ। हो सकता है इनकी फैमिली इस तरीके की सोच रखती हो, ओके, तो ये रीजन है यहाँ पर। तो इमोशनल सपोर्ट जो आप चाहते हो, इनके हिसाब से तो ये कर देंगे, इनको ऐसे लगेगा कि हाँ मैं तो कर रहा हूँ या मैं तो कर रही हूँ, जितना सपोर्ट चाहिए, लेकिन वो शायद आपके लिए इनफ ना हो। रुपया पैसा बहुत होगा, ड्रीम्स आप पूरे कर सकोगे, कुछ भी करना चाहते हो क्रिएटिव वो कर पाओगे, सपोर्ट मिलेगा क्योंकि पैसा भी बहुत है। लेकिन इमोशनल सपोर्ट अगर आप चाहते हो तो शादी के बाद इनके साथ में मिलना थोड़ा संभव नहीं लग रहा, ठीक है। वो बात अलग है कि आप एडजस्ट कर लो कि ठीक है अगर ऐसा है तो भी सही है। जैसे मेरे पास कई लोग आते हैं रीडिंग्स के लिए, उनको मैं बताती हूँ कि भाई आपकी Married Life इनके साथ ऐसी रहेगी, तो वो कहते हैं कोई नहीं, मैं ऐसे भी रह लूंगी या रह लूंगा, बस मुझे वही चाहिए। तो अगर ऐसी वाली सोच है तो आप मैनिफेस्ट कर सकते हो, मैं देख भी लेती हूँ और क्या आप कर सकते हो जो काम आएगा, ठीक है। Let's see और क्या है आपके लिए। हम्म, साइकिल्स चलते रहेंगे आप दोनों के बीच, आप दोनों की लाइफ में soulmates हो सकते हैं आप लोग, ओके। तो बिछड़ेंगे तो नहीं आप लोग, और जिनकी शादी नहीं हो पाएगी, अगर नहीं हो पाती है तो उनका भी मैं बता दूं, अलग तो आप लोग कभी नहीं होगे, जुड़ के रहोगे टेलीपैथिकली या फिर किसी ना किसी तरीके से जुड़ के तो रहने ही वाले हो, अलग नहीं होगे आप लोग, क्योंकि आप दोनों एक दूसरे को कुछ ना कुछ टीच करते रहते हो, हमेशा कुछ ना कुछ सिखाते हो, और इसीलिए आप लोगों को मिलवाया गया है। सो ये जर्नी तो कभी एंड नहीं होने वाली, बस यही है कि कुछ लोगों की शादी हो सकती है, कुछ की नहीं हो सकती, ओके, ऐसा है। आप लोग एक काम करिएगा, आप लोग अगर सुबह उठकर मेडिटेशन कर सकते हैं या विजुअलाइजेशन की टेक्निक्स ट्राई कर सकते हैं, कई तरीके की हैं कि हम विजुअलाइज करें जो हम चाहते हैं, अगर वो आप कर सकते हैं ना तो वो करना शुरू करिए, वो काम आएगा। ओके, सो ये जो टेन परसेंट चांसेस हैं, हो सकता है वो हंड्रेड में चेंज हो जाएं, पूरी गारंटी से मैं नहीं कह सकती, लेकिन वही है कि हमें ट्राई सब कुछ कर लेना चाहिए। ऑलराइट, यस, और क्या कर सकते हैं आप, देख लेती हूं मैं। और अगर आप इतना सुबह नहीं जाग सकते हो तो आप जिस टाइम जागो उस टाइम कर लो, ठीक है। विजुलाइज करना है आपको और कुछ नहीं, और कुछ चीजों का और ख्याल रखना है जो कि इस जर्नी में जो भी ऑब्स्टिकल्स हैं वो हटे। ये कनेक्शन जाने कहीं नहीं वाला, पता है, शादी हो या ना हो, रहोगे आप साथ ही किसी ना किसी तरीके से, और एक दूसरे को फील भी करते रहोगे, ये होगा।
सरेंडर टू द डिवाइन तो आपको बोला गया है कि सरेंडर कर दो इस कनेक्शन को। इसके लिए ज्यादा, बहुत ज्यादा हाथ पैर मारने की जरूरत नहीं है, क्योंकि डिवाइन अपने तरीके से इसको हैंडल करेगी इस कनेक्शन को। ओके, तो आप बस मैनिफेस्ट करो, खुश रहो और सरेंडर कर दो, दैट्स इट। ठीक है ना, ये आप कर सकते हो, इससे आपका काम बन सकता है। बनेगा ही बनेगा नहीं कह सकती, क्योंकि आपके लिए वो होगा जो अच्छा है आपके लिए, वो नहीं जो आप चाहते हो, भले वो अच्छा नहीं है। ओके, क्योंकि यूनिवर्स हमारे लिए वही ढूंढ कर लेकर आती है जो हमारे लिए अच्छा हो, हमारी ग्रोथ के लिए अच्छा हो। ओके, सो ये थी गाइज आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करी है तो मुझे बताना ना भूलें, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye. Hello guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है इस कार्ड को जो कि है लेट गो, हम्म, तो कोई ऐसी सिचुएशन है अगर आपकी लाइफ में जो कि, अ, जिसमें आप फंसे हुए हो, आपको लग रहा है कि आप उसको ठीक नहीं कर पा रहे या किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आप नहीं ढूंढ पा रहे हो, आपको एक तरीके से बोला गया है कि आप इसको छोड़ दो, सरेंडर कर दो, इससे आगे बढ़ जाओ। ठीक है, वो आपके लिए बेटर रहेगा। ये संदेश है आपके लिए, हो सकता है आपसे रेजोनेट करे। तो जिन्होंने इस वाले कार्ड को सिलेक्ट किया है और सिलेक्ट किया है इस वाले पेबल को, लव, और जिन्होंने सिलेक्ट किया है ग्रुप नंबर टू को अपने नेम के Initials के आधार पर, तो चलिए देखते हैं आपके लिए क्या कुछ निकल कर आता है। ओके, मैं इसको यहाँ पे ऐसे कर देती हूँ, आप ऐसे खड़े रहो। ओके, शुरू करते हैं। तो क्या आपकी शादी उन्हीं से होगी जिनके बारे में आप सोच रहे हो या फिर किसी और से होगी? चलिए देखते हैं।
Seven of Cups, Six of Cups, Queen of Pentacles, Fool, Eight of Cups. Okay, तो काफी लोगों के लिए तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हो शायद उनके साथ हो भी नहीं, आप मूव ऑन कर चुके हैं वो, और अभी बस आप प्रे कर रहे हो, मैनिफेस्ट कर रहे हो कि वो वापस आ जाएं, फिर कुछ हो। ऐसा भी हो सकता है कि आपको किसी ने बोला हो कि हाँ इन्हीं के साथ में आपकी शादी होगी, लेकिन चीज़ें उस तरीके से नहीं चल रही हैं। सिचुएशन ये कहती है कि पॉसिबल नहीं है, बट वही है ना कि आपको किसी ने बोला है तो वो चीज़ आपने पकड़ कर रखी हुई है कि हाँ उन्होंने तो कहा था कि शादी होगी तो शादी होनी चाहिए। विश्वास है मन में कहीं कि ये होगा ज़रूर, लेकिन कैसे होगा। एक्चुअली कनेक्शन है भी आपका काफ़ी उलझा हुआ। एक ऐसा है जो पूरी कोशिश करने को तैयार है, एक ऐसा है कि देखना भी नहीं चाहता। कई सारे लोग हैं जो नहीं चाहते कि ये कनेक्शन बने, और यहाँ पर एक है जो टिका हुआ है जिस पर कोई असर नहीं होता दूसरों की बातों का, लेकिन एक ऐसा है जिस पर होता है। हम्म, फैमिली इश्यूज हैं आई थिंक। ओके, दो रीजंस हैं यहाँ पर। एक, कुछ लोगों के लिए तो ऐ-, ऐसा लग रहा है कि फैमिली इश्यूज हैं, और कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि इनका अपना ही कुछ दिक्कत है, अपनी ही कोई दिक्कत है जिसे बाहर नहीं निकल पा रहे और ये लेट होता चला जा रहा है किसी ना किसी तरीके से। ओके, तो शादी इनके साथ में होगी या फिर नहीं होगी? हम्म, शादी होगी लेकिन लेट होगी। ओके, ऐसा है।
जिस तरह से आप वेट कर रहे हो ना, मैं आपको सलाह दूंगी कि आप इस तरीके से वेट मत करो, आप इसको, इस कनेक्शन को जाने दो। और आई थिंक इसीलिए आप, आपने ये वाला कार्ड चूज किया। ओके, वही एनर्जी निकल कर आ रही है। आपको लेट गो करने के लिए बोला जा रहा है। इसके बारे में सोचना आप बंद कर दो, बिल्कुल बंद कर दो। और फिर ये कनेक्शन अपने समय पर खुद ब खुद सुधर जाएगा। शादी आप करना चाहते हैं हो जाएगी। लेकिन अगर आपने इस कनेक्शन के बारे में बहुत सोचा, ओवर थिंक किया, आप, आपने बहुत ज्यादा अपना टाइम इसमें लगाया, तो ये कनेक्शन ना, ये और ज्यादा आपके लिए मुश्किल होता चला जाएगा हैंडल करना इसको। ठीक है, ये इसकी प्रकृति ऐसी है, इस कनेक्शन का नेचर ऐसा है। आप जो चाहते हो वो बिल्कुल होगा, लेकिन वो तब होगा जब आप इसको छोड़ दोगे। हो सकता है वैसे भी आपकी लाइफ में ये होता हो, अगर आपने कभी ऑब्जर्व किया है तो। हो सकता है आपको जो आप चाहते हो वही, वो तभी मिलता हो जब आप उसको छोड़ देते हो कि ठीक है मुझे अब ये नहीं चाहिए, कोई फर्क नहीं पड़ता मुझे। शुरुआत में जब मैं इस जर्नी में थी, जब शुरू शुरू में आई थी, उस वक्त मेरे साथ ये होता था। अगर कुछ मुझे चाहिए, मुझे बहुत इन सारी चीजों का तब पता नहीं था, अनुभव नहीं था, तो उस वक्त मैंने ये चीज, मैं अब सोचती हूँ तब मुझे याद आता है, उस वक्त तो नहीं समझ आता था, बहुत छोटी थी मैं। तो उस वक्त मेरा ये था कि अगर मुझे कुछ चाहिए तो मैं उसको पाने के लिए पूरी कोशिश करती थी, मतलब पूरा दिमाग मेरा वहीं पर लगा हुआ है, हर चीज उसी को पाने के लिए जो मैं कर सकती हूँ वो करने की कोशिश करती थी, बेशक कुछ गलत नहीं, लेकिन जो सही जो था वो करती थी। तो तब तक वो चीज मुझे नहीं मिलती थी। और जैसे ही मैं ये सोचती थी कि हाँ जाने दो, नहीं चाहिए, बहुत हो गया, तो उसी वक्त वो चीज मुझे मिल जाती थी, एक दिन भी लेट नहीं होता था। जैसे कि अगर सुबह मैंने सोचा कि अब बहुत हो गया, अब मुझे इसके लिए ट्राई नहीं करना है, तो शाम को वो चीज मेरे सामने होगी। तो ऐसा कई बार मेरे साथ हुआ है। और आई थिंक यूनिवर्स सिर्फ इसलिए कर रही थी क्योंकि मैं इसको सम, इस कॉन्सेप्ट को समझ सकूं और बाद में आप लोगों को समझा सकूं, राइट। मुझे नहीं पता था उस वक्त, मैं बहुत छोटी थी कि आगे चलकर मैं ये करने वाली हूँ और लोगों को ये मुझे समझाना होगा, राइट। लेकिन यूनिवर्स जानती थी, है ना। तो ये है। तो हो सकता है कि आपके साथ भी ये होता हो, लेकिन आपने कभी ध्यान नहीं दिया, या फिर ध्यान दिया है तो इसमें आप वो अप्लाई नहीं कर पा रहे उस कॉन्सेप्ट को, ऐसा हो सकता है। तो यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ कि वही जो आपने सीख ली है ना, वो यहाँ पर काम आएगी। आप इस कनेक्शन को थोड़ा छोड़ दो, लेट गो कर दो, ठीक है। और उसी वक्त किसी भी दिन अचानक से ये काम आपका हो जाएगा। व्यक्ति सामने से खुद आएगा और बोलेगा कि शादी कर ले। <laughs> ठीक है, यस।
आ, हो सकता है यहाँ पर कोई कोई तो हीलर है या फिर आप मेडिकल फील्ड से हो, कुछ तो आप काम ऐसा करते हो जो कि हीलिंग से जुड़ा हुआ है, या फिर सामने वाला। मैं देख रही हूँ यहाँ पर काफी लोगों के एक झुंड में आप, आप बिजी रहते हो या फिर आप जिनके बारे में सोच रहे हो वो लोगों से बातचीत होती है, कभी अच्छा एक्सपीरियंस होता है, कभी बहुत बुरा एक्सपीरियंस होता है। मैं ये भी देख रही हूँ कि एक तरीके की डार्क एनर्जी है जिससे वो घिरे रहते हैं या फिर आप घिरे रहते हो। जो भी ये काम कर रहा है, जो हीलिंग वर्क कर रहा है, जो भी ये है, वो उसके साथ में ये है, ये चीज़ है, मतलब वो डार्क एनर्जीज में खुद को घिरा हुआ पाता है। और कई बार ऐसा होता होगा कि हेल्थ पर इसका असर पड़ता हो या फिर आप बहुत ज्यादा कंफ्यूज रहते हो या सामने वाला, ये चीज है किसी के साथ, इसकी वजह से भी ये थोड़ा डिले हो रहा है। और मैं बता दूं, अगर आप अपने एंसेस्टर्स को पूजते हो तो हो सकता है ये काम थोड़ा जल्दी हो जाए, लेकिन वही है, पूजना है बट एक्सपेक्ट नहीं करना है कि जल्दी से ये काम हो जाए। बस अपने जो पूर्वज है ना उनकी सेवा करो। और सेवा करने का सबसे अच्छा तरीका मैंने आप लोगों को बताया था कि आपको दिया लगाना होता है मिट्टी का, और तिल का ऑयल जो है उससे लगाते हैं दिया। और कहाँ पर लगाना है, जहां पर आप पानी रखते हो पीने का, अपने किचन में रख सकते हो या फिर जहां भी पीने का पानी आप रखते हो, ओके, उसके नीचे उस दिए को लगाना होता है, अच्छी दूरी पर, ये नहीं कि ठीक उसके ही नीचे रख दिया, ठीक है। स्लैब जो बनी होती है ना उसके नीचे आप रख सकते हो, और उनको पूजना है, उनसे प्रार्थना करनी है, ये करो, ये काम करेगा। तो हाँ, शादी होने के चांसेस है, लेकिन लेट हो सकता है, ओके। हम्म, तो ये देख लेते हैं कि शादी अगर हो जाती है इनके साथ में तो कैसा रहेगा, आपकी लाइफ कैसी रहेगी। Queen of Wands, जिनके साथ में आप शादी करना चाहते हो ना, जिनके बारे में आप सोच रहे हो, उनके साथ में है कोई दिक्कत है, उनको कुछ परेशानियां, या तो रिलेशनशिप को लेकर या फिर उनकी फैमिली ऐसी है जो उनको उलझा कर रखती है, मतलब वो कुछ करना चाहते हैं उनको हमेशा रोकती है, कुछ ऐसा है। और मैंने आपको पहले भी बोला है कि यूनिवर्स कभी भी आपको वो नहीं देती जो आपके लिए सही नहीं है, और इसीलिए टाइम लग रहा है। अगर ये जल्दी हील हो जाते हैं ना तो आपकी शादी भी जल्दी हो सकती है, लेकिन इनको टाइम लगेगा। अब यहाँ पर हो सकता है कई लोगों का सवाल ये हो कि आप हमें बता दीजिए हम इनको कैसे हील करें। आप नहीं कर सकते हील, ओके, इनको आप नहीं कर सकते हील। कई बार ऐसा होता है कि हम दूसरों को हील कर सकते हैं, लेकिन इनके मैटर में ऐसा नहीं है। इनकी अपनी जर्नी है, इनको खुद ही कंप्लीट करनी है। तो जितना टाइम ये लेंगे, एनर्जी स्लो है और वही मैंने आपको बताया, जब तक ये बैलेंस्ड नहीं हो जाते तब तक काम नहीं बनेगा। आप सिर्फ इतना कर सकते हो, अगर आप इनसे बातचीत करते हो, वैसे तो मुझे ये लग रहा है कि सेपरेशन ही चल रहा है, लेकिन अगर आपकी बातचीत चलती है तो आप इनको समझा सकते हो कि भाई आपके साथ ये इशू है, आप इस पर काम करो। ओके, और वो भी तब जब इनका दिमाग ठंडा हो, क्योंकि आ, कई लोगों की ये सुनते हैं और इनका सिर दुखता है, ये कुछ अप्लाई नहीं कर पाते किसी की एडवाइस खुद पर, अपनी लाइफ पर। तो ये है इशू इनके साथ। इनको अकेला रहना पसंद है और ये पता है इनकी सोच क्या है, मॉन्क बनने की। इनको ऐसा लगता है कि ये क्यों मुझे किसी के कंट्रोल में रहकर काम करना पड़ रहा है, मैं क्यों अपने हिसाब से अपने तरीके से लाइफ नहीं जी सकता या जी सकती, वो चीज है। और ये इसलिए है क्योंकि इनको बहुत प्रॉब्लमेटिक लग रहा है सब कुछ, ठीक है। तो आप सिर्फ इनको सलाह दे सकते हो, उससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते। अगर आप सोचो कि हाँ मैं कोई हीलिंग करके इनको, नहीं, अगर एक हीलर से भी आप हीलिंग करवाते हो ना तब भी इनकी परमिशन की जरूरत पड़ेगी। आप चाहें तो वो कर सकते हैं, किसी हीलर से आप मिलें इनकी हीलिंग के लिए, लेकिन आपको उनसे बात करवानी होगी, इनकी परमिशन लेनी होगी। अगर ये हाँ कह देते हैं तो इनकी हीलिंग हो सकती है, ठीक है। सो Married Life आपकी बहुत अच्छी रहेगी इनके साथ, बैलेंस्ड आप दोनों की जिंदगी रहेगी, काफी कुछ आप कर पाओगे। इमोशनल सपोर्ट अगर चाहिए तो हाँ वो आपको मिलेगा, आ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आप थोड़े ज्यादा मेच्योर हो, तो पहली बार में आपको चीजें इनको समझानी पड़ेंगी कि ऐसी सिचुएशन में मुझे कैसा फील होता है, उसके बाद फिर जरूरत नहीं पड़ेगी। इसमें ये बहुत अच्छे हैं, ठीक है। लेकिन पहली बार हो सकता है कि आपको इन्हें बताना पड़े कि भाई आपने ऐसा कहा तो मुझे ऐसा फील हुआ, या फिर आप वैसा करते हो तो मुझे ऐसा लगता है, ओके। तो पहली बार आपको थोड़ा, हर जगह नहीं लेकिन कहीं कहीं पर आपको थोड़ा समझाना पड़ेगा कि क्या चीज मुझे परेशान कर रही है क्या नहीं। उसके बाद चीजें ठीक हो जाएंगी। Married Life आपकी अच्छी है, आप लोग मिलकर कोई बिजनेस करोगे कुछ बहुत बड़ा और ग्रो करोगे बहुत अच्छे से। शादी के दो साल विद इन या फिर हाँ दो साल के बाद, शादी, शादी के दो साल के बाद में एक अलग ही पहचान बन जाएगी आप दोनों की एक साथ, ओके। ऐसा समझ लो, कुछ भी आप ऐसा करने वाले हो।
Yes, lovers, twinflame connection हो सकता है आप दोनों का। जजमेंट अगेन, अपने एंसेस्टर्स को बोला करो, वही हेल्प करेंगे, ठीक है। सब कुछ अच्छा है, लेकिन बस उन जिनके बारे में आप सोच रहे हो ना, उनके साथ में ही दिक्कत है और कुछ नहीं। वो उनकी जो दिक्कतें हैं वो खत्म हो जाती हैं तो आपका काम जल्दी हो जाएगा। ओके, और देख लेते हैं क्या है आपके लिए। देखो, ऑब्स्टिकल्स तो हैं आपके जीवन में और शादी के बाद भी रहेंगी आ, कुछ ना कुछ परेशानियां, ये रिटर्न है। साइकिल्स चलेंगे और शुरू होंगे, फिर एंड होंगे, फिर नई शुरुआत करनी होगी, फिर वो एंड होगा, फिर नई शुरुआत करनी होगी। ये आप दोनों के साथ चलेगा, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बोला कि कोई एक है जो कि कोई हीलिंग वर्क करता है, अगर नहीं करता है तो वो करेगा, है स्पिरिचुअल जर्नी में कोई। ओके, और अगर आप स्पिरिचुअल जर्नी में हो तो ये सब कुछ आपको देखना पड़ेगा। शादी के बाद भी है, नई शुरुआत हो जाएगी और कई सारे सच निकल कर आएंगे सामने, ऐसा होगा। ये मैरिज ना थ्री डी वर्ल्ड की नहीं है, ये ये यूनिवर्स करवाएगी किसी पर्पस को लेकर, ऐसा है आप दोनों का कनेक्शन। आपको नंबर्स वगैरह दिखते हैं? दिखते हैं तो आप उन पर ध्यान दिया करो, ठीक है। चैलेंजिंग तो ये आपकी लाइफ हमेशा से ही, बचपन से ही आई थिंक, और अभी भी चैलेंजेस हैं और वो आगे भी रहने वाले हैं, बट यूनिवर्स है आपके साथ। आप एक काम कर सकते हो, जब सुबह सुबह उठते हो ना तो ध्यान लगाया करो कि किस तरीके के विचार आते हैं। अगर आपको नेगेटिव थॉट्स आते हैं तो उनको हटाने की कोशिश करो, पॉजिटिव थॉट्स लेकर आओ। अब कैसे हटाओगे, सवाल ये बन जाता है कि नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं तो हम कैसे हटा लें, वो तो आ रहे हैं ऑटोमेटिकली। <laughs> तो आप एक काम करो, जब भी कुछ नकारात्मक, कोई भी नकारात्मक सोच अगर आती है तो तुरंत आपने कुछ सकारात्मक सोचना है। ओके, ये करना है। कोई भी थॉट आ रही है ना नेगेटिव, तुरंत कुछ पॉजिटिव सोच लो। तो इस तरीके से आप प्रैक्टिस करने लग जाओगे, फिर ये जो नेगेटिव थॉट्स हैं ये आने बंद हो जाएंगे या फिर आप उन पर विजय पालोगे। ओके, एक चीज और ध्यान देना कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आ, आप अपने ईगो को सेटिस्फाई करने की कोशिश करते हो किसी रीजन से, या फिर ये शादी भी इसीलिए कर रहे हो, ध्यान रखना, ओके? अगर ऐसा कुछ है तो इसको हटाओ क्योंकि इसकी वजह से दिक्कत हो सकती है इन फ्यूचर, ठीक है ना? तो मैंने आपको बता दिया कि क्या-क्या चीजें करनी है जिनसे ये ऑब्स्टिकल्स हट सकते हैं और आपका काम बन सकता है। शादी के हाई चांसेस हैं, लेकिन फिर भी ऑब्स्टिकल्स हैं क्योंकि आ, मुझे थोड़ा लेट दिख रहा है जो भी हो रहा है वो। तो मैं आपको बताया कि आपके एंसेस्टर्स को आपने पूजना है और ये जो मैंने बताया है करने के लिए वो करिए। और जो नंबर्स आपको दिखते हैं ना उनको अपनी डायरी में लिखा करो, ठीक है? और या तो गूगल करके देख लो कि उनका मतलब क्या है, या फिर वीडियोस देख लिया करो। और अगर कुछ नहीं करना है तो सबसे अच्छा तरीका है जब जो नंबर दिखे उस समय की स्थिति को देखो कि कैसी है, तो उससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि ये जो एंजल नंबर है ये क्या बताने की कोशिश कर रहा है। जैसे 707 अगर आप देखते हो तो वो सेपरेशन का नंबर होता है। इसी तरीके से 709 अगर देखते हो तो स्पेशल जर्नी का नंबर है, ओके? तो इस तरीके से सारे नंबर्स आपको, ये मैंने खुद देखा है, ऑब्जर्व किया है, सो मैं आपको बता रही हूँ। जरूरी नहीं कि 707 से सभी के लिए सेपरेशन ही होगा, लेकिन आ, मुझे जो संदेश मिलते हैं नंबर से वो मैं नोट डाउन करती हूँ, ओके? तो ऐसे आप कर सकते हो, इससे हेल्प मिल जाएगी। सो, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करी है तो मुझे बताना ना भूलें, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching the video. Take care, bye bye.